Hello friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Gul Stitching. आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सिंपल कुर्ती में पैनल बनाने का तरीका आपके साथ शेयर करेंगे और कुर्ती के दामन में gum silai के साथ border अटैच करने का तरीका आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये देखिए, ये ऊपर हमारा बैक पार्ट है और नीचे हमारा फ्रंट पार्ट है। हमने फ्रंट पार्ट में थोड़ा कपड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि हमें इसमें पैनल बनाना है, उसमें हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर हमने लगभग एक इंच कपड़ा कटिंग करते टाइम ज़्यादा लिया है। तो हम अपने बैक पार्ट को अलग कर देंगे और ये हमारे फ्रंट पार्ट है, हमें इसमें ये zigzag lace लगानी है इसके पैनल में। तो हम इसके लिए मार्किंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम फाइव इंच पर इस तरह से मार्क कर लेंगे। इसी तरह में से हम फाइव फाइव इंच पर नीचे तक मार्किंग कर लेंगे। अब इस तरह से कपड़े को पकड़ेंगे जहाँ पर हमने मार्क किया है इस तरह से, और इस पर आयरन से हम क्रीज लाइन बना लेंगे। अब इस तरह से इसको खोल लेंगे। ये हमारी क्रीज लाइन बन गई है। अब हम zigzag lace लेंगे और इसको यहाँ पर जहाँ पर हमने क्रीज लाइन बनाई है यहाँ पर gum silai के साथ हम इसको अटैच करेंगे। तो उसके लिए हमें इस क्रीज लाइन के इसको बराबर में रखकर इसके ऊपर सिलाई लगानी है। देखिए इस तरह से ये जो हमारी क्रीज लाइन है इसके बिल्कुल बराबर में हम इस तरह से रखेंगे लेस को और इसके बिल्कुल सेंटर में क्रीज लाइन के बिल्कुल बराबर मिलाकर इसको रखेंगे यहाँ पर, और बिल्कुल सेंटर में हमें इसके यहाँ पर सिलाई लगानी है। ये कपड़े को यहाँ पर खींचते हुए सिलाई लगानी है। सिंगल कपड़े पर जब हम लेस अटैच करते हैं तो कपड़े में थोड़ा खिंचाव आ जाता है, तो उसके लिए यहाँ पर कपड़े को एक हाथ से पीछे खींचते हुए लगाएंगे तो हमारे कपड़े में खिंचाव नहीं आएगा।
देखिए हमारी सिलाई लग चुकी है। तो अब हमें इस तरह से लेस को पकड़ेंगे और जिस साइड को हमें इसको रखना है उस साइड को हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। देखिए जिधर को आप रखना चाहते हैं उधर को आप इसको इस तरह से मोड़ लें और इसके ऊपर टॉप स्टिच हमें लगानी है। देखिए इस तरह से हम इसको कपड़े को खींचते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी ये लेस लग चुकी है। ये देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग, और आप नीचे से भी देख सकते हैं गुम सिलाई के साथ हमारी ये लेस लग गई है। इसी तरह से हम अपनी दूसरी साइड में भी लेस लगा लेंगे। उससे पहले हम यहाँ पर आयरन कर लेंगे, जिससे जो थोड़ा बहुत कपड़े में खिंचाव आया हो तो कपड़े को खींचते हुए हमें आयरन करना है इस तरह से। देखिए हमारे दोनों साइड में ये लेस अटैच हो गई है। अब हमें अपने दामन में border अटैच करना है, क्योंकि हमारी कुर्ती की लेंथ थोड़ी कम है। तो उसके लिए हमने अपनी बॉटम का ये fabric लिया है जिसकी चौड़ाई सिक्स इंच है। तो इसको हम आगे बढ़ता हुआ border बनाएंगे, यानी हमारे ऊपर और नीचे दोनों साइड में ये इसका ही बॉटम का ही कपड़ा रहेगा। लेकिन हमें इस तरह से अटैच करना है कि हमारी बाहर कोई भी सिलाई नज़र नहीं आएगी। इसको हमें गुम सिलाई के साथ अटैच करना है। तो ये देखिए ये हमें इस तरह से डबल लगाना है और इसके नीचे हमें ये zigzag lace भी लगानी है। तो हम उसके लिए मार्किंग कर लेते हैं। लगभग हाफ इंच की दूरी पर इस तरह से हम मार्क कर लेंगे इस तरह से, और स्केल से हम यहाँ पर सीधी लाइन बना लेंगे। इसी लाइन के ऊपर हमें लेस रख कर लगानी है। देखिए इस तरह से हमें गाइडलाइन मिल जाएगी सीधी। इस तरह से हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए हमारी ये लेस लग गई है। हमने इसके बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगा ली है। अब ये अपना हम कपड़ा लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे।
ये हमारे कपड़े की रॉन्ग साइड है, हमने ये मार्क कर लिया। अब हमको इस तरह से उसको उल्टी साइड में पलट लेना है और ये जो हमारी लेस अटैच करते टाइम जो सिलाई लगी है, इसी सिलाई के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। अब जो हमारा एक्स्ट्रा fabric है इसको हम कट कर देंगे। इस तरह से हम पलटेंगे। अब हमें देखिए इस तरह से हमें सिलाई नहीं लगानी है, बल्कि देखिए कपड़े की हमारे रॉन्ग साइड है। अब इसको आप कपड़े के नीचे की साइड लेके जाना है हमें इस कपड़े को। और ये जो हमारी कुर्ती का fabric है इसको हमें इसके अंदर करना है, यानी ऊपर और नीचे हमारा ये बॉटम का fabric रहेगा और बीच में हमारी ये कुर्ती का fabric है जो हमें इसके अंदर ही रखना है, सिलाई में हमारा ये दबने नहीं पाए। और जो हमारी पहले सिलाई लगी हुई है हमें इसके ऊपर ही, बिल्कुल इसी के ऊपर हमें सिलाई करनी है। देखिए अब इसको हम इस तरह से खोल लेंगे, अपने कुर्ती के fabric को इस तरह से खींचते हुए बाहर निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसको खोल लिया है। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा ये border लग गया है और हमारे साथ में इसके लेस भी अटैच हो गई है। तो आप ये नीचे से भी देख सकते हैं, इसके नीचे भी कोई सिलाई नहीं है। देखिए, और इसको ऊपर की साइड से भी देख सकते हैं, हमारी gum silai के साथ लगा है कि हमारे ऊपर और नीचे कहीं भी कोई सिलाई हमें नज़र नहीं आ रही है। ये देख सकते हैं। I hope video आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक किया करें, शेयर किया करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दें जिससे हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.